Hello everyone, welcome to this amazing platform of our channel PANACEA for competitive examinations and I am Piyush. तो अभी हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं आपका स्पेशली जो executive की पोस्ट है operations and bd के लिए। यहाँ पर हम क्या-क्या देखेंगे, इसमें आपकी जो Salary वगैरह है, वैकेंसी है, इसके अलावा जो मेडिकल स्टैंडर्ड ए टू दिया गया है इसका क्या मतलब है, जो ऑफिशियली रेलवे की साइट पे दिया है, क्योंकि ये जो ए टू कैटेगरी है इन्होंने बोला है कि जो रेलवे की साइट पे दे रखा है उसको ही ये मानेंगे, है ना। तो उसकी कैटेगरी क्या है वो भी हम देखेंगे। और यहाँ पर आपका Syllabus क्या रहेगा, Syllabus सी बी टी वन का जो आपका C B T computer based test होना है, फिर आपका सी बी ए टी का Syllabus क्या होता है, क्या उसमें आपकी चीज़ें पूछी जाती हैं वो भी देखेंगे। और इसके अलावा आपका कैसे क्या ये पूरा पैटर्न होगा, सिलेक्शन प्रोसीजर क्या होता है, क्या इसमें आपका वर्क प्रोफाइल रहेगा, यानी कि कुल मिला के हम ये executive operation and bd और हाँ, इसकी preparation आपको कैसे करनी है, कहाँ से क्या पढ़ना है वो भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो एक बार शुरू करते हैं यहाँ पे सेशन को। एक सबसे पहले तो ये आपका एप्लीकेशन कब से स्टार्ट हो रही है हम यहाँ पर ये देख लेते हैं एक बार फटाफट से। तो देखो भाई, इसमें अगर मैं आपसे बात करूँ, एप्लीकेशन स्टार्ट हो रही हैं ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अप्रैल से, और आपका जो, अ, बंद होने की डेट है यानी कि आप कब तक फिल कर सकते हो, तो ट्वेंटी थर्ड ऑफ मे तक आप ये जो है अपनी अप्लाई कर सकते हो एप्लीकेशन फॉर्म को। चलो भाई आते हैं अपनी यहाँ पर पोस्ट के ऊपर, जो executive, अ, operations and bd की पोस्ट है। तो वैकेंसीज आप देख लो, यहाँ पे टू थर्टी सेवन वैकेंसीज है, यूआर की नाइन्टी सिक्स है, एस सी, एस सी की थर्टी सिक्स, सेवनटीन, सिक्सटी फाइव और आपका इसी तरीके से ट्वेंटी थ्री। अब देखो जो ग्रेजुएशन है उसमें आपके सिक्सटी परसेंट मार्क्स से ज़्यादा होने चाहिए यहाँ पे। और ग्रेजुएशन ये जो ये पर्टिकुलर जो पोस्ट है, बस इसी पोस्ट में आपका ग्रेजुएशन किसी भी आप स्ट्रीम से करे हो वो डज, वो मैटर नहीं करता, चाहे आपने बीएससी करी हो या फिर आपने और कोई डिग्री यहाँ पर ली हुई हो, बस आपके पास डिग्री होनी चाहिए कितनी, आ, आपकी सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा। अब यहाँ पर हम बात करते हैं कि ये जो आपका यहाँ पर गिवन है ये ए टू, ये मेडिकल स्टैंडर्ड बहुत इंपॉर्टेंट रोल यहाँ पे निभा, निभाता है। मैंने भी क्योंकि रेलवे के exam के कई सारे मेडिकल्स दिए हैं, तो यहाँ पर आप देखो जो मेडिकल होता है ना, अगर आप मेडिकल क्वालिफाई नहीं करते हो लास्ट तक तो फिर उसमें आप वो पोस्ट के लिए एलिजिबल नहीं रह जाते हो लास्ट में, है ना। तो कोई मतलब नहीं। एक बार हम इसका क्या देखते हैं फिर, अ, पोस्ट आपका ए टू में क्या-क्या चीज़ें मैंडेटरी हैं। चलो भाई, तो ये मैंने आपका रेलवे की एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन थी, वहाँ से ये उठाया हुआ है मेडिकल स्टैंडर्ड पोस्ट के लिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ध्यान से क्या लिखा हुआ है कि ये जो है रेलवे एडमिनिस्ट्रेशन के लिए जो मेडिकल स्टैंडर्ड सूट किए वो आपके, अ, यहाँ पर डिसाइड किए गए हैं, उसके अकॉर्डिंगली ये चीज़ें हैं। तो ए टू जो मेडिकल स्टैंडर्ड है इसमें आपका जो ड-, अ, देखो सबसे बड़ी बात होती है यहाँ पर आपका आई विजन देखा जाता है, बाकी तो जो ब्लड प्रेशर होता है आपका ब्लड टेस्ट करेंगे वो सब तो आपका नॉर्मली हो जाता है, बस आँख वाला जो आँख वाला आपकी जो आई का प्रॉब्लम रहती है वो थोड़ी ज़्यादा यहाँ पे देखी जाती है। डिस्टेंट विजन जो है इसमें आपका सिक्स बाई नाइन होना चाहिए, कैसे विदाउट ग्लासेस होनी चाहिए ये, ठीक है। और इसमें फॉगिंग टेस्ट नहीं लिया जाता, ये ध्यान में रखना। नियर विजन जो है आपका जीरो पॉइंट सिक्स होना चाहिए विदाउट ग्लासेस, क्लियर है। And must pass test for colour vision, यानी कि आपका कलर ब्लाइंडनेस इसमें नहीं चलेगा। अगर आप कलर ब्लाइंड हो तो इस फॉर्म के लिए अप्लाई ही मत करो, ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि कलर ब्लाइंडनेस और फिर आपका जो ग्लासेस वाला सीन है ये बहुत ज़्यादा आपका सख्ती से चेक किया जाता है। इसके अलावा बाइनोकुलर विज़न जो है ये आपका देखा जाएगा, नाइट विज़न ये वैसे देखा नहीं जाता, मेनली इसमें दो ही टेस्ट लिए जाते हैं। मैं आपको ओरिजिनल बताऊँ तो इसमें एक आपका ये आई टेस्ट लिया जाएगा कि आपका विज़न कितना है, दूसरा आपका ये कलर ब्लाइंडनेस वाला लिया जाता है, बाइनोकुलर वगैरह ये लेते नहीं है, ठीक है। और मायोपिक विज़न वही होता है जो आपका ग्लासेस का टेस्ट लिया जाता है, ठीक है। तो ये तो हो गया आपका मेडिकल फिटनेस की बातें। चलो भाई, अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं कि इसकी Salary कितनी होने वाली है आपकी executive की। तो अगर मैं Salary की बात करूँ, बेसिक पे आपका थर्टी के होता है और अलाउंसेस मिला करके तकरीबन तकरीबन आपका अराउंड फोर्टी के के आसपास पहुँच जाता है, ठीक है। तो फोर्टी के के आसपास आपको Salary मिल रही होगी आफ्टर ट्रेनिंग, ठीक है। ट्रेनिंग के टाइम पे आपको बेसिक ही मिलता है, यानी कि थर्टी थाउजेंड ही मिलेगा। कैटेगरी ये जो है आपकी पेमेंट की ई ज़ीरो में आती है, ठीक है। कौन सी कैटेगरी में आता है ये? ई ज़ीरो में। चलो अब इसका हम Selection Process देखेंगे, Syllabus वगैरह देखते हैं और कैसे आपको preparation करना है देखते हैं, ठीक है। एक चीज़ यहाँ पर आप इसकी एज भी यहाँ पे नोट डाउन कर लेना, एज जो है आपकी 18 से 30 इयर्स के बीच में होनी चाहिए। और कौन सी डेट तक आपकी एज देखी जाएगी, तो ये एज का देखो वन वन ट्वेंटी ट्वेंटी वन, यानी कि आपका ये 1 जनवरी 2021 तक आपकी एज देखी जाएगी। क्लियर है? आप यहाँ पे इस एज तक 30 ईयर्स से छोटे होने चाहिए। क्लियर है? चलो अब आगे आते हैं यहाँ पे, तो फटाफट से बात करेंगे Selection Process में आपका क्या-क्या आता है। तो executive operation and BD post code है आपका 7। तो देखो सबसे पहले आपका सीबीटी होगा, फिर सीबीएटी होगा, फिर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, यहाँ पर कोई भी इंटरव्यू नहीं होता है। फिर आपका यहाँ पर लास्ट में मेडिकल टेस्ट लिया जाएगा, वही जो मैंने आपको बताया अभी, ठीक है। तो फटाफट से इसका सीबीटी वन का Syllabus देखते हैं, यानी कि जो आपका सीबीटी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है। फिर सीबीएटी का मैं आपको Syllabus बताता हूँ कि इसमें होता क्या क्या है। बहुत सारे लोगों को नहीं पता कि इसमें क्या क्या चीज़ें पूछी जाती हैं, तो वो भी मैं आपको यहाँ पर बता दूंगा, ठीक है। चलो देखते हैं इसको हम यहाँ पे। सबसे पहला जो आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा उसमें आपके देखो कितने क्वेश्चंस होंगे, तो 120 क्वेश्चंस होंगे और, अ, 120 क्वेश्चन होंगे और आपको टाइम दिया जाएगा 2 आवर का, ठीक है। अच्छा एक बात और, मैं आपको ना एक previous year paper जो हुआ था, इसका पिछला जो पेपर हुआ है ना वो 2018 में हुआ था, नवंबर 2018 में, जो आपका ऑपरेशन एंड bd वाला एग्जामिनेशन है। तो उसका मैं previous year paper भी पूरा सॉल्व करवा दूंगा, तो don't worry, उससे आपको पूरा आइडिया लग जाएगा कि भाई सीबीटी कैसा होता है, उससे आप सारी की सारी चीज़ें समझ लेना। अब फटाफट से इसका Syllabus देखते हैं। और हाँ एक बात और, इसमें निगेटिव मार्किंग होती है, जबकि जो आपका सीबीएटी होता है, इसमें लिखा है ना ये सीबीएटी, तो सीबीएटी में आपकी कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं होती है। बस इसमें आपको मिनिमम करना पड़ता है 42 मार्क्स को सिक्योर। बताऊंगा अभी सीबीएटी में क्या-क्या चीज़ें पूछी जाती हैं, ठीक है। फिलहाल हम यहाँ पर क्या करेंगे, फटाफट से अपना जो Syllabus है, यानी कि हमारा जो C B A, C B T का Syllabus है, वो यहाँ पर हम एक बार देख लेते हैं। चलो तो बिल्कुल यहाँ पर जो टॉपिक लिखे हुए हैं ना, इन्हें बहुत ध्यान से देखना, क्योंकि ये आपको यहाँ पे देखो क्या लिखा है, executive operation and BD 120 questions आएंगे, किस किस से आएंगे वो देखो। और यहाँ पर ये जो history of Indian railways and DFCCIL लिखा है ना, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपके अराउंड 24 क्वेश्चंस तो यहीं से पूछे जाते हैं। फिर आपका इकोनॉमिक्स एंड मार्केटिंग हो गया, यहाँ से भी बढ़िया लेवल के क्वेश्चंस आते हैं, अराउंड 20 क्वेश्चंस आते हैं। और आपका फिर सीआर हो गया। ये तीनों सेक्शन ही बहुत अच्छा लेवल उठा करके ले जाते हैं। मैं आपको previous year paper कराऊंगा तो फिर आप उसमें देखोगे भाई इसका क्या, किस तरीके क्वेश्चंस आते हैं, क्या पैटर्न रहता है क्वेश्चंस का। मुझे आप कमेंट करके बताना भाई कराया जाए पूरा पेपर आपको सॉल्व कि नहीं कराया जाए। उसमें आपका मैथ जितने भी क्वेश्चंस होंगे हम सारे वन टू वन ट्वेंटी कर रहे होंगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। देखो और यहाँ पर आपका जीके पूछी जाएगी, ठीक है। जीके में करंट अफेयर का सेक्शन काफ़ी ज़्यादा रहता है, स्टैटिक जीके प्लस का आपका करंट अफेयर। फिर होता है आपका लॉजिकल रीजनिंग, ठीक है। लॉजिकल रीजनिंग में वही रेलवे वाली जो रीजनिंग रहती है, मोस्टली इसमें आपका सिलॉगिज्म वाले क्वेश्चंस जो हो गए, पजल्स हो गए, तो ये क्वेश्चंस ज़्यादा पूछे जाते हैं। फिर आपका न्यूमेरिकल एबिलिटी में बेसिक अर्थमेटिक आती है, ठीक है। क्या होता है इसमें आपकी बेसिक एरिथमेटिक जो है पूछी जाती है, ठीक है। फिर अगर मैं बात करूं जनरल साइंस की तो इसका भी अलग सेक्शन होता है, 24 क्वेश्चन इसके, 24 क्वेश्चन इसके, मतलब अलग-अलग जो है आपका ये सारे के सारे सेक्शन होते हैं। और ऐसा नहीं है कि ये मिक्स होकर के क्वेश्चंस आते हैं, ये भी मैं आपको बता दूं सारे। ये पहले आपको जनरल नॉलेज के क्वेश्चंस होंगे, फिर लॉजिकल रीजनिंग के होंगे, फिर मैथ के होंगे, फिर यहाँ पर आपके जनरल साइंस के होंगे, फिर इस तरीके से आपका सारे के सारे जो आपके सेक्शंस हैं वो लिखे रहते हैं, ठीक है। समझ में आ गया होगा I hope. अब हम यहाँ पर फटाफट से बात करते हैं कि जो आपका इसका CBAT का exam होता है, इसमें बच्चों को बहुत दिक्कत आती है कि भाई CBAT के exam में क्या-क्या चीज़ें आती हैं। तो मैं आपको फटाफट से एक पैटर्न बताता हूँ कि CBAT के जो आपको टेस्ट बैटरी में 42 का टी स्कोर करना होता है, ये किस किस में करना होता है। चलो देखो ध्यान से, यहाँ पे अगर मैं आपसे बात करूँ तो CBAT को ना हम टोटल 5 सेक्शन में बांट सकते हैं, ठीक है। 5 सेक्शन कौन-कौन से होते हैं? पहला सेक्शन होता है आपका मेमोरी टेस्ट का, एक सेक्शन होता है आपका मेमोरी टेस्ट का। दूसरा सेक्शन इसमें आपका होता है फॉलोइंग डायरेक्शंस टेस्ट का, फॉलोइंग डायरेक्शंस टेस्ट, इसमें आपको पूरा आपका डायरेक्शन जो है, डायरेक्शन में आपकी कैसी पकड़ है, ये पूरा टेस्ट इसमें किया जाता है। फिर आपका एक डेप्थ परसेप्शन टेस्ट होता है, डेप्थ परसेप्शन टेस्ट इसमें आपका लिया जाता है। फिर अगर मैं आपसे बात करूं चौथे नंबर पे, इसमें आ जाता है आपका कंसंट्रेशन टेस्ट, जो कंसंट्रेशन टेस्ट है ये लिया जाता है। फिर आपका पांचवें नंबर की अगर मैं आपसे बात करूं तो इसमें परपेचुअल स्पीड टेस्ट लिया जाता है। क्या लिया जाता है? परपेचुअल स्पीड टेस्ट। क्लियर है? तो ये चीज़ आप यहाँ पर ध्यान में रखना कि CBAT कितने सेक्शंस में डिवाइडेड है, 5 सेक्शन में। इन पांचों सेक्शन की मैं आपको प्रैक्टिस भी करवा दूंगा। सो ज़्यादा कुछ इसमें होता नहीं है, मैंने दे रखे हैं काफ़ी सारे। तो नॉर्मल अगर आपका अंडरस्टैंडिंग वगैरह है, आपकी चीज़ें आप समझ लेते हो, वैसे पढ़े लिखे होगे सारे लोग तो ऐसी कोई बात तो है नहीं, सब लोग कर लोगे। ये जो लोग क्वालिफाई करके जाएंगे ना CBT 1 को, उसमें से मोस्टली लोग कर ही लेते हैं इसको पास, तो ऐसी कोई दिक्कत नहीं है सच।
देखेंगे फिर क्या होता है। तो ये सारी की सारी चीज़ें सी बी टी वन हो गया सी बी ए टी हो गया, फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में अगर आपको कुछ समझाने की ज़रूरत तो है नहीं। और हाँ, ये ओबीसी वाले अब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन बहुत स्ट्रिक्टली होता है, यहाँ पे आप ऐसा मत करना कि एक ईयर पहले का उठा के लेके जाओ, जो जिस ईयर का बोला है ना, ओबीसी एनसीएल हो गया और ईडब्ल्यूएस हो गया। अलग से मैंने एक आपको वीडियो बनाई थी, उसमें बताया था पिछली वीडियो में कि आपको अपने ये दोनों जो डॉक्यूमेंट है या फिर सर्टिफिकेट है ये किस तरीके से बनवा करके लेके जाने हैं, ठीक है। तो डीवी में ध्यान रखना, अगर आप लेकर के नहीं जाओगे तो आपको सात से दस दिन का टाइम दिया जाएगा, एक आपको अंडरटेकिंग दे दी जाएगी, तब आपको दस दिन के अंदर ये प्रोड्यूस करना पड़ेगा, नहीं तो फिर आपका नाम वहाँ से जो आपके नाम की फाइल होती है वो हटा दी जाती है, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा सीन रहता है। बाकी और कोई डाउट वगैरह हो तो नीचे आप कमेंट करके पूछ सकते हो। आई होप कि आपको सारी बातें क्लियर हो पाई होंगी, ठीक है। तो अगर सेशन अच्छा लगता है शेयर ज़रूर करना। और इसके अलावा जो वीडियोस हैं और जीके में आपको क्या करना है, जीके में डेली फाइव पी एम पे एक क्लास होती है, उस क्लास को अटेंड करते रहना इस चैनल पे। फाइव पी एम को होती है और एक सेवन पी एम को होती है, ठीक है। लूसेंट वाली होती है सेवन पी एम को। और रेलवे की जो जीके पूरी की पूरी आपकी लूसेंट से ही फंसेगी, कल से ही आपकी क्लास स्टार्ट हो रही है, यानी कि मंडे से, है ना। तो अच्छे से कंप्लीट कर लो सारी की सारी चीज़ों को। और मैं टाइम टू टाइम आके आपको ये जो आपका क्या आना था, हिस्ट्री ऑफ रेलवे आनी थी ना, ये भी मैं आपको कवर करवा दूंगा, टेंशन मत लो, ठीक है। कमेंट करके जरूर बताना चाहिए कि नहीं चाहिए ये सारी की सारी चीज़ें आपको, ठीक है। सो सेशन को यहीं पर एंड करूंगा। Thank you so much, God bless you all, take care and bye bye.